पिछले पार्ट में हमने देखा था कि फीचर से आयो होई एक अंजयान वेक्ती ने डोरेमोन को सूट कर दिया था जिस पर इसे डोरेमोन की बैटरी पूरी तरह खराब हो चुकी थी और वो आफ हो गया था जब नोबिता ने देखा कि डोरेमोन पूरी तरीके से बंद हो चुका है तो वो कई दिनों तक बहुत दुखी रहा नोबिता की मॉम और डैड ने नोबिता को बहुत समझाया एक दिन देर रात को जब नोबीतर्डरild को बहुत ज़ादा मिस कर रहा था तब डॉरेमन का एक होलोग्राफिक प्रोजेक्शन उसके सामने आ गया था जो कि डॉरेमन ने आखरी मेसेज के रूप में नोबीतर के लिए छोड़ा था पर दोड़ूरूर। यह लिफापा डॉरामौन ने उसको भेजा ग़ू है, इसलिए उसको जल्दवाजी में खोलता है और खोलते ही फूरी तरेके से चौक जाता है। अब आगे देखते हैं नोबिता लीफावा खोलता है और चौक जाता है क्योंकि उसमें कुछ कागज थे जिसमें डोरेमोन का ब्लूप्रिंट बना हुआ था उसमें डोरेमोन की हर एक पार्ट के बारे में जानकारी थी कि वो कैसे काम करता है डोरेमोन की पाकेट कैसे काम करती है और यहां तक की डोरेमोन के कानों के बारे में और डोरेमोन की बैटरी को किन चीज़ों से बनाया गया है वो सब लिखा हुआ था यह MS-903 यानि डोरेमोन का एक ब्लूप्रिंट था नोबिदा ब्लूप्रिंट को समझने की कोशिस करता है और जितना उसको पढ़ता है उतना ही दुखी होने रखता है क्योंकि उसमें कोई भी ऐसा रास्ता नहीं था जिससे वो डोरेमोन को बिना मेमोरी लाउस वे ठीक कर सके नोबिदा के लिए बहुत जरूरी था कि वो डोरेमोन को उसके सारी मेमोरी इसके साथ ठीक करे बैटरी तो ब्लूप्रिंट की हेलप इसे बनाई जा सकती थी तेकिन डोरेमोन की मेमोरी सेव रखना ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था उसके सामने और इसी चीज़ की उसको इन्वेंशन करनी थी नोबिदा जब ब्लूप्रिंट को समझ रहा था तब उनी मैंसे एक कागज में कमपणी नेम के आगे MS लिखा हुआ था नोबिदा की नजर उसमें पड़ती है और वो MS का मदलब समझने की कोशिस करता है कि उसको जहान आता है कि MS मदलब तो मात्सु सीवा है यानि जहां डोरेमोन को बनाया गया था हड़बड़ी में नोबिदा अपने ड्रॉर को खोलता है और वो लिखाफे के कवर को चेक करता है जिसमें डीस सिगनेचर किये हुए थे जब साम को डेकि सुगी नोबिदा से मिलने आता है तब नोबिदा ये सारे ब्ल्यूपिंट्स और एक कवर डेकि सुगी को दिखाता है और इसको देखके वो दोनों समझ जाते हैं कि ये लिफापा डोरेमोन ने नहीं बलकि मासू सीबा कमपणी के डेक्टर ने नोबिदा को भेजा है क्योंकि डेक्टर को मालूम होगा कि नोबिदा के साथ एक ना एक दिन जरूर ये सिचुपेशन होगी इसलिए डेक्टर ने नोबिदा की मदद के लिए ये लेटर भेजा जैसा हमने रिबॉर्न आप डोरेमोन में भी देखा रिबॉर्न आप डोरेमोन में डेक्टर ने डोरेमोन को किर्नैप कर लिया था और वो डोरेमोन को पहले जैसा स्मार्ट बना देना चाहता था क्योंकि उसको regret था कि उसका बनाय हुआ रोबोट defective निकला लेकिन नोबिदा और डोरेमोन की दोस्ती देखके वो emotional हो गया था और उसने डोरेमोन को पहले जैसा नहीं बनाया क्योंकि अगर वो बना देता तो डोरेमोन पूरी तरीके से reset हो जाता डायक्टर को बता था कि एक नाएक दिन नोबिदा की लाइप में ऐसा दिना आएगा जब डोरेमोन आफ हो जाएगा इसलिए डायक्टर ने सारे ब्लीप्रिंट्स को एक लिफावे में डाल कर नोबिदा को भीजवा दिये थे और काफी समय बाद वो लिफावे नोबिदा की address में पहुंच जाते हैं नोबिदा मनीमन डायक्टर को धन्यवाद कहता है क्योंकि उन्होंने नोबिदा की एक बहुत बड़ी मदद की थी नोबिदा अब डोरेमोन के उपर काम करने लगता है वो दिन रात अपने पूरे dedication के साथ काम करता है काफी सालों की मेहनत के बाद वो एक ऐसा रास्ता ढूट लेता जिससे डोरेमोन की memory सेव रहे नोबिदा खुश था क्योंकि उसने ये invention कर दी थी अब डोरेमोन की बैटरी को तयार करना था और फिर डोरेमोन ठीक हो जाएगा नोबिदा गवर्मेंट के department of robotic engineering में जाब करता था उसने जापान के लिए बहुत से invention भी किये थे जिससे जापान का बहुत विकास हुआ था जापान में रहने वाले लोग नोबिदा नोबिदा को बहुत पसंद किया करते थे इसके बाद नोबिदा की सिजुका के साथ साधी भी हो गई थी नोबिदा दिन में जाप करता था और रात को अपनी लैब में डोरेमोन की बैटरी के उपपर काम किया करता था डोरेमोन की बैटरी को बना पाना इतना असान नहीं था जितना उसको बैटरी फ्यूचर में बनी हुई थी उस बैटरी में बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट का नाम लिखा था जो कि अभी तर डिसकवर भी नहीं हुए थे कई बार बैटरी फट जाये करती थी लेकिन प्रेसिडेंट डेकिसुगी नुबिता की फाइनेंशली बहुत हल्प करता था और इसके साथ ही वो दोनों मिलके उन कंपोनेंट्स को भी ढूटते थे और उन पर रिसर्च करते थे डेकिसुगी प्रेसिडेंट था जिस वेसे उसकी सारी कंट्रीस के साथ कॉंटेक्ट था डेकिसुगी बार कंट्रीस से कंपोनेंट मंगाता था ताकि वो लोग बैटरी को बना सकें भले ही वो कंपोनेंट्स कितने ही महेंगे क्यों नहों डेकिसुगी नोविता का बहुत अच्छा दोस्त बन चुका था और उसको बहुत support क्या करता था। नोविता ने बहुत सारे experiment किये ताकि उस element को बना सकेए जिसका जिक्र blueprint में किया गया था। काफी सालों की मेहनत के बाद और एक्सपेरिमेंट्स के बार नोबिता उस बैटरी को तयार कर देता है और डोरेमोन में फिक्स कर देता है 35 साल गुजर गई थे नोबिता अपने डिपार्टमेंट में जाता है जहां उसका इंटेर्वियू होना था यह इंटेर्वियू प्रेइणन डेकिस होगी देख रहा था उसने जियान और सुनियो को अपने हाउस में बुलाया था जहां डेकिस होगी उन दोन को नोबिता के invention के बारे में बताता है जियान और सुन्यों चौक जाता है क्योंकि उन्होंने ये सोचा भी नहीं था कि नोबिता अभी तक डोरेमोन के उप़र काम कर रहा है वो दोन्हों नोबिता की दोश्टी की तारीफ करते हैं कुछ देर बाद रात हो जाती है ये वो ही रात थी जब नोबिता डोरेमोन को आउन करने वाला था नोबिता अपनी लेब में था जहां सीजुका भी आ जाती है सीजुका लेब में डोरेमोन को देखके भागुख हो जाती है उसकी आँकों में आसों आ गए थे क्योंकि शिजुका को पता ही नहीं था कि नोबिता डोरेमोन के उपपर काम कर रहा है नोबिता स्विच ओन करता है और फिर डोरेमोन उठ जाता है और उठते ही बोलता है ये देख नोबिता रोने लगता है उसको अपना पूरा राण डोरेमोन वापिस मिल गया था वो डोरेमॉन को गरे लगा के रोने लगता है सीजुगा की आँखों में भी आँसु थे क्योंकि नूबिता के इतने सालों का सब्स पूरा हुआ नूबिता ने डोरेमॉन को ठीक करके अपना वादा पूरा किया डोरेमोन दाडी मूच वाले नोविता को देख के पूछता है तुम कौन हो क्योंकि बाहर 35 साल गुजर गए थे लेकिन मानो डोरेमोन के लिए तो सिर्फ एक मिन्टे गुजरा हो नोविता अब 10 साल का बच्चा नहीं था नोविता काफी देर रोने के बाद खूछी से डोरेमोन को 35 साल का सफर बताता है डोरेमोन खूछी से रोने रखता क्योंकि उसको यकिन नहीं होता कि 35 साल गुजर गए हैं और बेकूफ सा नोविता अब एक जीनियस बन चुका है वो काफी देर बाते करते हैं नोविता ये न्यूज प्रेसिडेंट डेकी सुगी को बताता है और डेकी सुगी ये सुनकर खुछी से भावुख हो जाता है और घुटनों के बल गिर जाता है डेकी सुगी ये बार जियान और सुनियों को बताता है और जियान और सुनियों ये बात सुनकर खुशे से बागल हो जाते हैं इसके बाद जब नोबिता डोरेमोन से अचानक चले जाने के बारे में पोस्टा है तब डोरेमोन उस अंजान विक्ति के बारे में बताता है जिसने डोरेमोन को सूट किया था डोरेमोन बताता है कि उस दिन सिवासी मुझे से मिलने आया था और उसी ने मुझे बताया था कि जल्दी ही मेरी बैटरी खत्म होने वाली है इसलिए हम दोनों ने मिलकर तुम्हार ले एक होलोग्राफिक मैसेज रिकॉर्ड करके छोड़ा था लेकिन इसके बाद पता नहीं क्यूं मुझे सौक लगा और मैं ओफ हो गया फ्यूचर से सिवासी और डोरामी वहां आ जाते हैं और सिवासी डोरेमोन को गले लगा के रोने लगता है क्योंकि उसको 35 साल बार दुबारा डोरेमोन से मिलने का मौका मिला था डोरेमोन ठीक हो जगा था जब डोरेमोन सिवासी से उस सौक के बारे में पूचता है तब सिवासी सारी बातें बताता है वो बताता है कि उस दिन उसने इलेक्ट्रिक गंद से डोरेमॉन को सूट किया था जिससे डोरेमॉन की बैटरी में सौर्ट सरकिट हो गया था और बैटरी डिस्ट्रॉय हो गी थी यह सुन नोबिता को गुसा आदा है लेकिन नोबिता अब पहले जैसा नहीं था जिससे डोरेमॉन की मैमॉरी लॉस होए बिना वो ठीक हो जाए फ्यूचर में भी ऐसा कोई रास्ता नहीं था बस एक ही आदमी ऐसा कर सकता था वो आप थे ग्रेंट पा सिवा सी आगे बताता है कि बच्पन से ही डोरेमॉन ने मेरा ख्यार रखा है वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है मैं नहीं चाहता था कि डोरेमॉन मुझे और मेरी यादों को भूल जाए डोरेमॉन को आफ होना ही था इसलिए मैंने उसको सूट कर दिया ताकि आप उसको बिना मेमॉरी लॉस किये हुए ठीक कर दे डोरेमॉन का आप से अच्छा कोई और दोस्त नहीं था और आप ही एक मात्र ऐसे वेक्ती थे जो डोरेमॉन को ठीक कर सकते थे और डोरेमॉन के लिए कुछ भी कर सकते थे और फ्यूचर में इस इन्वेंशन को करने वाले आप ही हो और आपने कर दिखाया फ्यूचर में हमने देखा था कि 35 साल बाद आज की तारीक में ही आपने इन्वेंशन पूरी की हुई थी इसलिए मैं और डोरामी आज के दिन का इंतजार कर रहे थे ये सुन नोबिता को यकिन नहीं होता कि वो ही वो वेक्ती है जिसने अपनी दोस्ती के लिए इतनी बड़ी इन्वेंशन की थी अब सारी चीजने ठीक हो जाती है नोबिता ने 35 साल पहले जो खुद से वादा किया था उसने पूरा किया डोरेमोन की दोस्ती और प्यार की वे से जो नोबिता हमेशा क्लास में जीरो लाता था अब एक जीनियस बन चुका था और ना सिर्प जीनियस बल्कि एक बहुत समझदार वेक्ती बन गया था नोबिता के माता पिता होते तो वो उसके उपर बहुत प्राउट करते रात को आस्मान में तारे देखते हुए, डोरेवन नोबिता से पूछता है, क्या तुम पास्ट में जाकर फिर से बच्पन जीना चाहोगे नोबिता? नोबिता कुछ देर चुप रहता है और बोलता है, डोरेवन, मेरा बच्पन बहुत खूप सुरत था, लेकिन अब इसकी जरुत नहीं है, मैं जहां हूँ, वहाँ खुस हूँ, मैं अपने जीवन से इसले भी खुस हूँ, क्योंकि मैं जो बनना चाहता था, वो मैं बन चुका हूँ, मैंने अपनी जीवन का मकसद पूरा किया, मेरे पास वापिस आ चुके हो, मौम और डैट की जाने के बाद, मैं बहुत अकेला हो गया था, शिजुका के अलावा, मेरा कोई नहीं था, और अगर आज मेरा अंतिम दिन भी होता, तो मैं खुसी खुसी अपनी मौम और डैट के बाद चले जाता, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए डोरेमॉन, डोरेमॉन को नोबिता की मौसे ये समझदारी बाली बाते सुनकर यकीन नहीं होता, डोरेमॉन के आँखों में आसू थे, और वो मुस्करा के कुछ नहीं बोलता, और वो दोनों सांतिसे आसमान में तारे देखने लगते हैं, और एक बार फिर डोरेमॉन उनके साथ खुसी खुसी रहने लगता है, और इसके साथ ही ये एपिसोड खत्म हो जाता है, एनिवे, नोबिता का क्यारक्टर मैजिक कार्टून या एनिमे नहीं है, बलकि ये तो एक मोटिवेशन और इंस्पिरेश चाहिए, हमारे अंदर भी हमारा एक बेस्ट वर्जन चुपा है, जैसे नोबिता में पहले इतनी कमी थी कि वो सोचता था कि वो कमजोर है और नहीं कर सकता, लेकिन डोरेमॉन के चले जाने के बाद उसने खुद पे बरोसा रखा और मेहनत करी और एक इंटेलिजन बच्च जा सकता, इसलिए आप भी बैठो मत, बलकि अपने लक्ष को पाने के लिए उठो, जागो, भीदा की लाइफ के उपर जल्दे एक वीडियो लाने की कोशिश करूँगा, लेकिन उसके लिए वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर ये वीडियो बसंद आई, तो कमेंट एक नो भी जरूर लिख देना, तकि मैं ऐसी वीडियो और बना सुखूँँए